हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आपने खोए के मालपुए तो बहुत खाए होंगे, क्या आप केले के मालपुए खाए हैं? आज हम आपके साथ केले के मालपुए की रेसिपी शेयर करने वाले हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फिर इस मालपुए को बनाना फटाफट से शुरू करते हैं। तो मालपुआ बनाने के लिए सबसे पहले हम मैदा लेंगे। मैदे को अच्छी तरह छान लेंगे ताकि इसमें कोई कीड़े ना हो। तो थोड़ा सा इसमें पानी डालकर इसको हम मिला लेंगे। आप इस मालपुए को सिर्फ दूध में भी बना सकते हैं, हम थोड़ा सा पानी भी डाल देते हैं। तो अब इसके बाद हम डालेंगे दूध। दूध को डालकर हम इसे अच्छी तरह फेंटेंगे। अगर आपके पास दूध नहीं है तो आप इसे पानी में भी बना सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इसे आप दूध में ही बना सकते हैं। तो इसे अच्छी तरह फेंट लेंगे पहले। तो देखिए इतना ही गाढ़ा बैटर चाहिए हमको। तो अब हम इसे ढककर तीन घंटे के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पर हमने पाँच केले लिए हैं जिसका छिलका हमने उतार दिया है। तो अब हम इसे मिक्सर जार में डालेंगे। तो इसे कट कर कर डालिएगा ताकि ये अच्छी तरह पीस जाए। मालपुए बनाने के लिए आप केला पक्का ही लीजिए, कच्चा केला नहीं इस्तेमाल करना है। जितना आप पका हुआ केला लेंगे आपका मालपुआ उतना ही अच्छा बनेगा। फिर हम इसमें दूध डालेंगे और इसे अच्छी तरह हम पीस लेंगे। तो केला को हमने अच्छी तरह पीस लिया है। तो हमारे तीन घंटे पूरे हो गए हैं। तो हमने यहाँ पर आधा बेटर लिया है और आधा साइड में कर दिया है क्योंकि अभी हमको आधा बनाना है इसीलिए। तो अब हम इसके अंदर केले के पेस्ट को डालेंगे। तो इसे एक छन्नी में छान लेंगे ताकि जो पिसा हुआ केला नहीं है वो बाहर आ जाए। तो देखिए यहाँ पर सारे केले अच्छी तरह नहीं पीस पाए हैं। अगर आपके केले अच्छी तरह पीस गए हैं तो आप इसे छानिएगा नहीं, इसे छानने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो थोड़ा सा दूध डाल देते हैं ताकि केला का पेस्ट जो है वो अच्छी तरह गिर जाए छन्नी से। हम यहाँ पर आधा ही केला डाले हैं क्योंकि आधा बेटर में हम फेंट रहे हैं इसलिए हम आधा ही डाले हैं। तो इसे हम अच्छी तरह मिला लेंगे। आप इसे हाथों से भी फेंट सकते हैं, आपको जैसे आसानी पड़े आप वैसे अच्छी तरह इसे फेंट लीजिएगा। अगर आपको मालपुआ तुरंत बनाना है तो आप उसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डाल दीजिए। अगर आपको लेट से बनाना है तो आप इसे तीन घंटे के बाद भी बना सकते हैं। हम तीन घंटे बाद इसलिए छोड़े हैं ताकि हमारा मालपुआ जो है अच्छी तरह फूल जाए। इसमें बेकिंग पाउडर की कोई ज़रूरत नहीं है, हम बिना बेकिंग पाउडर के ही बनाएंगे। तो इधर हम चाशनी बना लेते हैं। तो चाशनी के लिए हमने लिया है एक कटोरी चीनी और उसमें हम डाल देंगे एक कटोरी पानी। तो हमें चिपचिपी चाशनी चाहिए, एक तरह की चाशनी नहीं चाहिए।
तो चाशनी को हम अच्छी तरह पहले पका लेते हैं। ऊपर जो झाग दिख रहा है ना, इसको हम बाहर निकाल लेंगे। इसमें हम नींबू भी डाल सकते थे, लेकिन हमने नींबू इसलिए नहीं डाला ताकि इसमें कोई खट्टापन ना आ जाए। तो हमारी चाशनी हो गई है, तो इसे हम उतार लेते हैं। फिर हम इस पर चढ़ा देंगे कढ़ाई और कढ़ाई में डालेंगे रिफाइन ऑयल। तो तेल को हम गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। तो हम चेक कर लेते हैं कि हमारा तेल गर्म हुआ है या नहीं। तो थोड़ा सा बेटर डालेंगे। तो देखिए ये ऊपर आ रहा है, इसका मतलब हमारा तेल जो है अच्छी तरह गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे मालपुए। तो आप ऐसे कलछी से मालपुए डाल सकते हैं या फिर आप चम्मच से भी डाल सकते हैं, बड़ा चम्मच होगा आपके घर में तो आप उससे भी डाल लीजिएगा। तो ये मत टेंशन लीजिएगा कि हमारे मालपुए गोल नहीं हुए, ये थोड़े से टेढ़े मेढ़े भी रहेंगे तो चलेंगे, क्योंकि मालपुए गोल ज़रूरी नहीं है कि गोल ही होंगे। तो देखिए हमारे मालपुए जो है अच्छी तरह फूल भी गए हैं। तो इसे हम पलट कर अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। फिर हम कांटे वाले चम्मच लेंगे और मालपुए में छेद कर देंगे। तो चारों तरफ से इसे हल्का हल्का छेद कर दीजिएगा ताकि हमारा मालपुआ जो है वो अच्छी तरह चाशनी को ऑब्जॉर्ब कर ले। फिर हम इसे पलट लेते हैं। जब आपका मालपुआ फूल जाए तो गैस को आप मीडियम फ्लेम पर रखिएगा ताकि मालपुआ अच्छी तरह अंदर से भी पक जाए। अगर इसमें कच्चापन रहेगा तो आपका मालपुआ खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। इसे अच्छी तरह पकाना भी बहुत ज़रूरी होता है। अब बेटर को आप गाढ़ा ही रखिएगा, अगर आप पतला कर देंगे तो आपके मालपुए जो है वो थोड़े से पतले पतले बनेंगे। तो आप देख सकते हैं कि मालपुए का कलर जो है वो पहले से चेंज हो गया है। तो हमारा मालपुआ बनकर तैयार हो गया है। तो इसे हम तेल से बाहर निकाल देंगे और तुरंत डाल देंगे चाशनी में। चाशनी अगर आपका गुनगुना है तो उसमें भी आप डालेंगे तो आपका मालपुआ अच्छी तरह फूल जाएगा। और मालपुए को आप चाशनी से बाहर ना निकालें, उसे चाशनी में ही रहने दें। तो आपने खोए के मालपुए तो बहुत बार खा लिए होंगे, तो एक बार इस केले के मालपुए को ट्राई ज़रूर करिएगा। कभी-कभी घर में केले आते हैं और वो ज़्यादा दिन रह जाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा पक जाते हैं। कुछ लोग होते हैं कि उसे फेंक देते हैं, तो उसे फालतू का वेस्ट मत करिए। तो मालपुए को हम चाशनी में ऐसे अच्छी तरह डिप कर लेंगे और 10 मिनट के बाद आपके मालपुए अच्छी तरह फूल कर तैयार हो जाएंगे। तो देखिए हमारे मालपुए अच्छी तरह फूल गए हैं। एक मालपुआ को हम तोड़कर भी दिखा देते हैं कि कितना ये चाशनी ऑब्जर्व किया है। तो देखिए चाशनी को इसने अच्छी तरह सोख कर लिया है। ये अभी बहुत ज़्यादा गर्म है इसलिए हम ऐसे तोड़ रहे हैं। आप इसे गर्मा गर्म खाएंगे ना तो ये खोए के मालपुए से भी बढ़िया लगता है खाने में। आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको घर वालों को और आपको बहुत पसंद आएगी। तो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।